सो भाई आज की डेट पे अगर आपका जो फ़ोन है वो कहीं पे चोरी हो जाता है या फिर गुम हो जाता है तो उस केस में आप बहुत ही बुरी तरीके से फंस सकते हो, क्योंकि आपका जो चोरी किया हुआ फ़ोन है उसमें कुछ क्रिमिनल एक्टिविटी भी हो सकते हैं और टेररिज्म में आपका जो फ़ोन है वो भी यूज़ हो सकता है। बहुत सारे इंसिडेंट जो है ऐसे सामने में आए हैं और इसीलिए इंडियन जो गवर्नमेंट है उन्होंने एक पोर्टल जो है लॉन्च किया है जिसकी मदद से आप अपना जो चोरी किया हुआ फ़ोन है, जो लॉस्ट फ़ोन है, उसे रिकवर कर सकते हो या फिर ऑफिशियली उसे जो है ब्लॉक और अनब्लॉक कर सकते हो। तो ये जो पोर्टल है इसका नाम रखा गया है CEIR और इसका जो फुल फॉर्म है वो है सेंट्रल इक्विपमेंट आइडेंटिटी रजिस्टर। और इस प्लेटफॉर्म के जरिए आप अपना जो लॉस्ट फोन है उसे प्रॉपर तरीके से जो है बंद कर सकते हो और उसे जो है ऑफिशियली जो है एक ब्लैक लिस्टेड में डाल सकते हो। तो ये जो पोर्टल है CEIR, इसे कैसे यूज़ करना है, आप अपना जो लॉस्ट फोन है उसे कैसे रिकवर करोगे, कैसे ट्रैक करोगे, सारी चीज़ें इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ। video काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएबल कॉन्टेंट है और इस video को एंड तक देखते रहना। और आपको अगर ये जो video है ये पसंद आए तो आप इस video को Share करना, video को Like करना और चैनल को Subscribe करके ही जाना। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं। सो भाई जैसे कि मैंने आपको बताया ये जो प्लेटफॉर्म है इसे इंडियन सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो है हर एक स्टेट के लिए लॉन्च कर दिया है ऑफिशियली। और इस वेबसाइट का जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, या फिर आप गूगल के ऊपर में जाके ceir.gov.in जो है लिख सकते हो और इस वेबसाइट के ऊपर में आप पहुंच जाओगे। ये जो वेबसाइट है यहाँ पे आप जैसे ही जाते हो यहाँ पे आपको सबसे पहले मेनली जो है तीन ऑप्शन यहाँ पे शो होंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो। सबसे पहला ऑप्शन है जो है ब्लॉक स्टोलन और लॉस्ट फोन के लिए, दूसरा ऑप्शन है ब्लॉक और अनब्लॉक जो फाउंड मोबाइल है उसके लिए, और तीसरा ऑप्शन है चेक रिक्वेस्ट स्टेटस के लिए। तो सबसे पहले जो चोरी किया है फोन है उसे हम ब्लॉक करेंगे और उसे जो है फाउंड करेंगे, तो उसका हम सबसे पहले देख लेते हैं। तो यहाँ पे जैसे हम क्लिक करते हैं, यहाँ पे सबसे पहले ऊपर के साइड में आप जो भी सारा टर्म एंड कंडीशन है कुछ आप वहाँ से पढ़ सकते हो। बाकी हम मेन मुद्दे की बात करें तो सबसे पहले जो डिवाइस इन्फॉर्मेशन है वो हमें यहाँ पे देना होगा। जो हमारा मोबाइल नंबर लगा था Phone Chori होने के टाइम पे उसको हम यहाँ पे डालेंगे। दो मोबाइल नंबर है तो दोनों यहाँ पे डालेंगे। और IMEI number आपके फ़ोन का वो यहाँ पे प्रॉपर तरीके से डालना होगा। IMEI number आप जो है अपना जो बॉक्स है, जो बिल है वहाँ से आप ले सकते हो। तीसरा जो ऑप्शन है वो है आपका जो फ़ोन का ब्रांड है उसे सिलेक्ट करना है, वह इसका मॉडल नंबर जो है डालना है। उसके बाद में जो परचेस करते टाइम जो बिल आपने बनाया था वो जो बिल है, बिल का जो जो कॉपी है उसको आप यहाँ पे अपलोड कर देना है। अपलोड होने के बाद में जो लॉस्ट इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे डालना है। लॉस्ट इन्फॉर्मेशन में आप सबसे पहले जो लॉस्ट प्लेस है वो यहाँ पे डाल सकते हो। दूसरा है लॉस्ट जो डेट है और जो टाइम है वो यहाँ पे डाल सकते हो। तीसरा जो इन्फॉर्मेशन है वो है स्टेट, कौन से स्टेट के ऊपर में आपने जो अपना जो फ़ोन है उसको गुम किया या फिर चोरी हुआ वो यहाँ पे आप डाल सकते हो। डिस्ट्रिक्ट डाल सकते हो, पुलिस स्टेशन डाल सकते हो और पुलिस स्टेशन डालने के बाद में पुलिस स्टेशन का जो कंप्लेंट नंबर है वो डाल सकते हो। यहाँ पे आपको ध्यान में रखना होगा कि आप सबसे पहले पुलिस स्टेशन के ऊपर में जाके एक कंप्लेंट जो है रजिस्टर कीजिए ऑफिशियली, उसके बाद में जाके आप यहाँ पे जो कंप्लेंट नंबर है वो डाल सकते हो। और एफआईआर का जो कॉपी है, पुलिस स्टेशन कंप्लेंट का जो कॉपी है वो यहाँ पे आपको स्कैन करके अपलोड करना होगा। जैसे ही आप इसे जो है स्कैन करके अपलोड करते हो उसके बाद में ओनर का जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो सेक्शन आ जाता है। तो ओनर के नाम आपको डालना होगा, ओनर का जो एड्रेस है वो डालना होगा और यहाँ पे एक आइडेंटिटी आप यहाँ पे डालना होगा। आइडेंटिटी में आप आधार कार्ड, पैन कार्ड या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट वगैरह कुछ भी यहाँ पे डाल सकते हो। उसके बाद में आइडेंटिटी का जो नंबर है वो आपको डालना होगा और यहाँ पे ईमेल आईडी सबमिट करना होगा। और नीचे की साइड में एक नॉर्मल सा कैप्चा है उसको फिल करके यहाँ पे जो मोबाइल नंबर है वो देखिए, जो मोबाइल नंबर आप करंट टाइम यूज़ कर रहे हो वो मोबाइल नंबर आपको देना है और यहाँ पे ओटीपी से वेरीफाई कर लेना है। जैसे आप यहाँ पे ओटीपी से वेरीफाई करते हो, यहाँ पे एक डिक्लेरेशन यहाँ पे सबमिट करने के लिए दिया गया है, तो डिक्लेरेशन के ऊपर में आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद में आप यहाँ पे इसे जो है सबमिट कर सकते हो। जैसे आप यहाँ पे सबमिट करते करते हो विद इन 24 से 48 आवर के अंदर में आपका जो लॉस्ट फोन है उसे ब्लॉक कर दिया जाएगा। जैसे ही आपका जो पुलिस कंप्लेंट नंबर है वो थोड़ा सा रिव्यू होता है, पुलिस कंप्लेंट वेरिफिकेशन होता है, आपका आइडेंटिटी वेरिफिकेशन होता है, तो उसके बाद में आपका जो फ़ोन है उसे ब्लॉक कर दिया जाएगा ऑफिशियली। अब हम बात करते हैं इस प्लेटफॉर्म का दूसरा जो ऑप्शन है जहां पे कि हम अनब्लॉक फाउंड मोबाइल का ऑप्शन जो है यहाँ पे चूज करते हैं। तो अगर आपका जो फ़ोन है वो आपको वापस मिल गया तो उस केस में आप क्या करोगे? आपका जो फ़ोन है वो तो ब्लॉक कर दिए हो आप, अब आप क्या करोगे? आप सबसे पहले जो रिक्वेस्ट आईडी जैसे कि आपने सबमिट किया है, जैसे कि आपने ब्लॉक करने के लिए जैसे आप रिक्वेस्ट सबमिट किए हैं तो सबमिट आईडी आपको एक मिलेगा, तो वही यहाँ पे रिक्वेस्ट आईडी के लिए यहाँ पे बोला गया है, तो वही रिक्वेस्ट आईडी यहाँ पे आपको देना है। उसके बाद में जिस भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से आपने ओटीपी से वेरीफाई किया है वही नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद में रीजन फॉर अनब्लॉकिंग यहाँ पे एक ऑप्शन शो हो रहा है, या तो यहाँ पे आप रीजन जो है अनब्लॉकिंग के लिए दे सकते हो। रिकवर बाय पुलिस यहाँ पे दिया हुआ है, फाउंड बाय सेल्फ दिया हुआ है, ब्लॉकिंग बाय मिस्टेक यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसको आपको करना होगा, कोई भी रीजन आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पे जो कैप्चा है उसे फिल कर सकते हो, मोबाइल नंबर से ओटीपी वेरीफाई कर सकते हो और सबमिट कर सकते हो। 24 से 48 आवर के अंदर में आपका जो फोन है वो अनब्लॉक हो जाएगा और उसे आप जो है यूज कर सकते हो। और यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म के ऊपर में तीसरा जो ऑप्शन दिया गया है वो है चेक रिक्वेस्ट स्टेटस का। तो यहाँ पे ये वाला जो रिक्वेस्ट स्टेटस है आपने ब्लॉक करने के लिए दिया है या फिर अनब्लॉक करने के लिए दिया है या फिर वेरिफिकेशन का जो भी सारा प्रोसेस है उसको आप यहाँ पे जो है ट्रैक कर सकते हो। यहाँ पे एंटर रिक्वेस्ट आईडी का एक ऑप्शन जो है शो हो रहा है, तो रिक्वेस्ट आईडी तो आपको पता चल गया होगा कि क्या आईडी है, तो उसको आप यहाँ पे दे के आपका जो सारा स्टेटस है उसको चेक कर सकते हो। ये जो प्लेटफॉर्म है इसका और एक बहुत बड़ा बेनिफिट है कि आप अगर यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके एप्लीकेशन सेक्शन में जाते हो तो यहाँ पे इस वेबसाइट का ऑफिशियल एक एप्लीकेशन को भी लॉन्च किया गया है जिसका नाम है नो योर मोबाइल ऐप, जिसे कि शॉर्ट फॉर्म में के वाई एम ऐप जो है कहते हैं, और उसे आप गूगल प्ले स्टोर के ऊपर में, ऐप स्टोर के ऊपर में कहीं पे भी उसे जो है डाउनलोड कर सकते हो।
ये जो एप्लीकेशन है 172 केबी का एप्लीकेशन है और इस एप्लीकेशन के थ्रू जो है आप क्या कर सकते हो, आप अपना जो आप अगर कोई भी सेकेंड हैंड फ़ोन परचेस करते हो तो उस केस में उस फ़ोन का जो सिक्योरिटी चेकअप है उसको कर सकते हो। ये जो एप्लीकेशन है इसको सबसे पहले आपको यहाँ पे डाल लेना है और डालने के बाद में यहाँ पे सबसे पहले जो I am I number है, जो भी आप सेकेंड हैंड फ़ोन परचेस कर रहे हो उसका जो I am I number है वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे दे देना है। सिलेक्ट करने के बाद में यहाँ पे आप जो है सिम वन या फिर सिम टू आप जो भी सिलेक्ट करना चाहते हो उसे सिलेक्ट करके यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हो। इन केस अगर आपका जो फ़ोन जो भी फ़ोन आप खरीद रहे हो वो जो फ़ोन है वो चोरी का फ़ोन है या फिर किसी तरीके से इलीगल एक्टिविटी उस फ़ोन के साथ में हुआ है तो उस केस में यहाँ पे आपको शो कर देगा कि इस फ़ोन के साथ में कोई इलीगल एक्टिविटी वगैरह हुए हैं, तो आप वैसे फ़ोन से दूर रह सकते हो। तो गाइस मेरे हिसाब से देखा जाए तो बहुत ही अच्छा डिसीजन लिया है इंडियन गवर्नमेंट ने इस एप्लीकेशन को जो है लॉन्च करके। बस आप इसे यूज़ करो। अगर आप आपके फैमिली में या फिर फ्रेंड सर्किल में कोई भी ऐसा बंदा है जिसका फ़ोन जो है चोरी हुआ है रिसेंटली, तो उसे आप इस video को जो है Share कर सकते हो उसके नॉलेज के लिए, उसके जो फ़ोन है उसको ब्लॉक करवाने के लिए। तो गाइस video अगर आपको अच्छा लगा तो video को Like और चैनल को Subscribe करके ही जाना। मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग सा video में, तब तक के लिए thank for watching guys, thank you.